गुड मॉर्निंग बच्चों, CLASS THREE MATHS chapter MULTIPLICATION। बच्चों आज हम MULTIPLICATION चैप्टर में सीखेंगे MULTIPLICATION by one digit number। हमारा क्वेश्चन है मल्टीप्लाई 2434 बाय 2। इसको हमको 2 से मल्टीप्लाई करना है 2434 को। इसके लिए हम नंबर्स को अरेंज करेंगे ones tens hundred and thousand पे। जैसा कि आपने पहले भी पढ़ा है कि जब भी हम किसी डिजिट को मल्टीप्लाई करते हैं तो उसको उसी के कॉलम में लिखते हैं। अगर हम 2 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे, 4 हमारा वंस के प्लेस पर है तो हम उसका आंसर वंस के प्लेस पर ही लिखेंगे। उसी तरह 2 को 3 से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे, 3 हमारा टेंस के प्लेस पर है तो हमको उसका आंसर टेंस के प्लेस पर ही लिखना है। और इसी तरह अब हम मल्टीप्लाई करेंगे, टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट एंड टू टू जा फोर। और अब हम इन सभी डिजिट्स को ऐड कर देंगे तो हमारा आंसर आएगा 4868। इस तरह से हम इनको मल्टीप्लाई करेंगे। MULTIPLICATION by two digit number। अब हम 2 डिजिट से मल्टीप्लाई करना सीखेंगे। एग्जाम्पल देखेंगे। पहले हमारा क्वेश्चन है Rita had a collection of old stamp. She had 12 cards with 24 stamps saved on each card. How many stamps does she have on all of the cards? You have to think equal groups as being put together, so sum multiply 24 by 12. Okay, यहाँ 24 को हमें 12 से मल्टीप्लाई करना है। You may do so in these steps. 24 को 12 से मल्टीप्लाई किया हमने तो यहाँ देख रहे हैं आप 24 मल्टीप्लाई बाय 10 प्लस 2 यानी 10 प्लस 2 यानी 12। तो हमारा आंसर है यहाँ 240। 240 plus 48 is equal to 288। इस तरह से फिर हम इनको अलग-अलग करके देखेंगे यहाँ किस तरह से मल्टीप्लाई हुआ है। हंड्रेड टेंस वंस के प्लेस पे पहले दोनों नंबर्स को हमने अरेंज किया। वंस के प्लेस पर हमारा आया 4 एंड 2 आया टेंस के प्लेस पर 24। फिर नेक्स्ट नंबर है हमारा 12। तो 2 हमारा वंस के प्लेस पर है और 1 हमारा टेंस के प्लेस पर है। पहले हम 2 से इन दोनों डिजिट्स को मल्टीप्लाई करेंगे।
टू फोर जा एट एंड टू टू जा फोर। अब हम नेक्स्ट स्टेप में आएंगे तो हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी फोर को। फर्स्ट हमने मल्टीप्लाई किया one multiply by four is equal to four and one two जा टू। अब हम इन दोनों डिजिट्स को ऐड करेंगे तो हमारा आंसर आएगा eight, four plus four eight and two, यानी टू हंड्रेड एटी एट। इस तरह से हम नंबर्स को अलग-अलग करके और उन्हें अरेंज करेंगे कॉलम में और फिर दोनों को अलग-अलग स्टेप्स में मल्टीप्लाई करके ऐड करेंगे। अब हम देखेंगे कुछ word problems. Madhu's stamp book has twenty four pages. Madhu के पास एक स्टाम्प बुक है जिसमें चौबीस पन्ने हैं। Each page has thirty five stamps on it, और हर पेज पर पैंतीस स्टाम्प है। हर बुक is filled, अब उसकी बुक जो है वो भर चुकी है। How many stamps are there in her book? Okay, उसकी बुक में टोटल कितने स्टाम्प्स हैं। अब आपको मल्टीप्लाई करना है इन दोनों डिजिट्स को और मल्टीप्लाई करके उसका आंसर लिखना है। इसी तरह आप बाकी वर्ड प्रॉब्लम्स को भी पढ़ेंगे, समझेंगे और ये आप पहले भी कर चुके हैं और फिर से इन सबको सॉल्व करेंगे, अपनी कॉपी में प्रैक्टिस करेंगे।